को उनके जीवन की सोच को राजनीती के प्रती उनकी सजग विचारधारा को एक सुंदर प्रदश्णी के रूप में यहां पर दिखाया गया है कुछी पलों में प्रधान मंत्री प्रवेश करेंगे और समिधान निर्माता डॉक्टर भीम राव अमबेटकर जी की कि नमन करते वे भारतिय जनता पार्टी के विचार और दर्शन के प्रेणा पुरुष मानिये दीन द्याल जी को अपनी फुश्पांजली आर्पित कर रहे हैं हमारा सोभाग्या है कि आज अंतियों देके जो दीन द्याल जी की दर्शन और द्रश्टी थी जिन मुल्यों का उन्होंने बीजर ओपन किया आज मानिये प्रधानमंत्री शी नरेंद्र मोदी जी के नेत्रित्म में भारती जनता पार्टी उनी विश्यों को देश में आगे बढ़ा रहे हैं मैं इस सवसर पर राष्ट्य अद्यक्ष मानिये जगत प्रकाश नड़ा जी से निवेदन करूँगा कि वे हम सब की और से मानिये प्रधानमंत्री जी का अभिनंदन करें मानिये नड़ाजें हम सब इस बात से बहली बाती परिचित हैं कि दिंद्याल जी का जीवन संगठन से वी और तपस्वी का जीवन था राजनीती में शुचिता का संकल पूरत लेने की प्रेढ़ा पंडित दिंद्याल जी के राजनीतिक जीवन से हमको मिलती है और इस अवसर पर पार्टी के राष्ट्य अद्यक्ष माने जगत्प्रकाश नड़ाजी से मैं निवेदन करूँगा कि वे इस अवसर पर हम सभी सांसदों को प्रस्ताविक भाषन दे माने राष्ट्य अद्यक्ष जगत्प्रकाश नड़ाजी भारत के येशोस्षी प्रधान मंत्री आदर्नियशी नरिंद्र मोधी जी, हमारे सभी यहां उपस्थित मंत्री गण, सांसत गण, आज हम पंडित दिन्द्यालुपाध्य जी की तिरपन्वी पुन्य तिथी मना रहे हैं, 53rd पुन्य तिथी मना रहे हैं, संसद लगने के कारण सत्र होने के कारण हम लोगों ने तै किया कि हमारे सभी संसद गंड आज यहां उपस्तित होकर के पुनेतिती भी मनाएंगे और ऐसे ही हम देश भर में सभी इकाईयों में पंडिदिन द्याल जुपाध्या जी के कृति को याद भी कर रहे हैं और उनके बताय रास्ते पर चलने का संकल्प लेते हुए आगे बढ़ने का हम लोगों ने तै कि आज यह हमारा स्वभाग्य है कि आदरनी प्रधान मंत्री जी का मार दर्शन हमको पुनेतिती के अफसर प हमर्पन और जभी पार्टी ने किसी भी द्रश्टी से कोई भी उनसे निवेदन किया उन्होंने हमेशा पार्टी के निव documentaries को स्विकार मार्दर्शन से हमको जो रास्ता मिलेगा उस पर हम सब लोग संकल्प ले करके चलेंगे ऐसा हम विश्वास रखते हैं आज पंडित दिंद्याल पाध्याजी की पुर्णेति थी है हम सब जानते हैं कि भारतिय राजनीती के वो शिखर पुरुष थे और हमारे भारतिय जनसंग के संस्थापक सदत से भी थे लंबे से में महामंत्री रहे बाद में वो अध्यक्ष बने बहुत ही रहस्में तरीके से वो हम सब को छोड़ करके चले गए और वो रहस्य आज भी बना रहा है लेकिन उन्होंने बहुत ही कम अवधी में भारतिय जनसंग को जो गती दी ताकत दी उससे हम लोग प्रेणा लेकर के आज अभी जो भारतिय जनता पार्टी का विशाल स्वरूप और दुनिया की सबसे बड़ी पार्टी बनी है और विचारधारा को लेकर के चल रही है उसके मूल में पंडिदीन द्यालुपाध्याजी का दिया हुआ मंत्र है दृष्टी है जिसको हम सब लोग लेकर के चल रहे हैं जहां तक उनके खुद का विक्तित्यों का सवाल था हम सब जानते हैं कि बहुत कम लोग होते हैं जिन में कई प्रकार के गुण होते हैं वो बहु आयामी के धनी थे बहु प्रधिभा के धनी थे और एक सक्षियत ऐसे थे जिसमें राजनेता के गुण भी थे संगठक के गुन भी थे और विचारक के गुन भी थे त्रीन वन थे और उन्होंने हम सब लोगों को संगठन को भी मजबूत किया विचार भी दिया और साथी साथ राजनेता के तरीके से नेत्र तो भी उन्होंने प्रदान किया हम सब जानते हैं कि उन्होंने एकात्म मानवाद का मंत्र दिया जिसको लेकर हम सब लोग हमारी सरकारे हमारा नेत्र तो उसको लेकर के आगे बढ़ा है ऐसे अटल जी के शब्दों में कहें तो राजनीती उनके लिए साध्य था साध्य नहीं था वो साध्य के रूप में उसको इस्तमाल किया उन्होंने और इसी बात को आगे बढ़ाते चले गए हम सब लोगों ने अपनी सरकारों में अंतोदे को आगे बढ़ाया और प्रजान मंत्री नरिंद मोदी जी ने उसी को साकार करते हुए जो मंत्र आगे दिया सरकार में सबका साथ सबका विकास सबका विश्वास यह उसी का उसी मंत्र को अंतोदे एकातन मानवात को बढ़ाते हुए फिर चाहे वो जंधन योजना हो आयुष्मान योजना हो प्रधान मंत्री आवास योजना हो प्रधान मंत्री किसान सम्मान इधी हो सौभागय योजना हो उजाला योजना हो उज्वला योजना हो यह स रदानमंत्र को साकार करने का काम प्रधानमंत्री नर्णीर मोधी जी ने बखूबी किया है और उसको दुनिया ने भी माना है और दुनिया में वी उसकी थाथ ही इस बात को समुझना चाहिए। थो सेवा ही संगठन है और सेवा ही संगठन में भारतिय जनता पार्टी ने कोरोना काल में सबसे आगे बढ़ करके मानवता की सेवा के लिए एक बहुत बड़ा काम किया, आपके नेत्रत्व में किया, उसका भी हम कोस्ट में से मार्दर्शन मिला। आपने जिस तरीके से कोरोना संक्रमन को, पेंडिमिक को सामने से लीड किया है और जिस तरीके से 130 करोड जनता के मन में विश्वास बैठाते हुए भारत देश को कहीं भी जब बड़े बड़े देश, शक्तिशाली देश अपने आपको असहाय महसूस कर रहे थे हमारे से अच की स्वास्त सेवाएं लडखडा गई, तब आपने भारत देश के 130 करोड देश को फ्रंट से लीड करके दुनिया में सापित किया कि किस तरीके से हम आगे बढ़ सकते हैं, और आज ये गौरवप्रदान किया कि वैक्सिनेशन में हम दुनिया का सबसे बड़ा कारक्रम ले हैं, और इसके साथ साथ 130 करोड देशी नहीं, 15 से 16 देशों को अभी तक हम वैक्सिन दे चुके हैं, और भी जहां उनकी दिमांड हो रही है, उसको भी पूरा कर रहे हैं, तो अपने ये मानवता के दृष्टी से अपने देश की आवशक्ता को पूरा करना, और अन्य देश को प्रधान मंत्री जी ने साकार किया है, आज वो हमारे बीच में है, हम सब को उनका मारदर्शन इस पुन्य तित्री में मिलेगा, मैं प्रधान मंत्री जी को विश्वास दिलाता हूं, कि आज समरपन दिवस पर, जो हम सारे देश में सभी इकाईयों में मनाते हैं, वो हम जो आपका मारदर्शन मिलेगा, उसको लेकर के हम आगे कारकम भी लेंगे, और पंडिदीन दियालुपाद्ध्याजी के रास्ते पर चलते हुए, सरकार के माध्यम से, जो गरीबों की सेवा हो रही है, जो महिलाओं की सेवा हो रही है, जो किसानों की सेवा हो रही है, जो म आपको विश्वास लाता हूँ और मैं निवेदन करूँगा आपसे कि आपका हम सब को मारदर्शन मिले इसके पहले एक एकल गीत होगा और एकल गीत के प्रश्चाप फिर प्रदान मंतरी का हम सब को मारदर्शन मिलेगा एक राष्ट्र का चिंतन मन में एक राष्ट्र का चिंतन मन में कोटी कोटी जनता की जय हो भारत जननी एक रुदय हो एक राष्ट्र का चिंतन मन में कोटी कोटी जनता की जय हो भारत जननी एक रुदय हो स्नेह सिक्त मानस की वानी गूझे गिरा यही कल्यानी चिरा उदार भारत की संस्कृती सदा भय हो सदा जय हो भारत जननी एक रुदय हो मिटे विशमता सरसे समता रहे मूल में मीठी ममता तमस काली मा को विदीर न कर जन जन का पथ जयो तिरमय हो भारत जननी एक रुदय हो भारत जननी एक रुदय हो अनेक धर्म भाशा विभिन्न स्वर एक राग अंतर में सजकर जन कृत करे रुदय तंत्री को स्नेह भाव प्राणों में लय हो भारत जननी एक रुदय हो भारत माता की मैं कहूंगा दिन दया लुपाज ध्याए आपको ये अमर रहे अमर रहे दिन दया लुपाज ध्याए दिन दया लुपाज ध्याए अमर रहे अमर रहे दिन दया लुपाज ध्याए दिन दया लुपाज ध्याए दिन दया लुपाज ध्याए पार्तिय जनता पार्टी के रास्तिय अध्यक्ष स्रिमान जेपी नड्डा जी पार्टी के सभी वरिष्ट पदाजिकारिगंग और सभी मानिय संसत्र आज हम सब दिन्दयाल उपाध्याई जी पुन्यतीथी पर अनेक चरणों में अपनी सद्धानली अर्पित करने के लिए एक अत्रुफिये हैं पहले भी अनेक आफसर पर हमें दिन्दयाल जी से जुड़े कारकमों में शामिल होने का अपने विचार रखने का और अपने वरिष्ट जनों से विचार सुनने का अउसर मिलता रहा है यहाँ पर तो सभी लोग उस विचार परिवार के सदस्य हैं दिन्दयाल जी जिसके मुख्य की तरह मुख्या की तरह एक प्रेणा की तरह अविरत रुप से हमें प्रेणा देते रहे हैं आप सब ने दिन्दयाल जी को पढ़ा भी है और उनी के आदर्शों से अपने जीवन को गढ़ा भी है और इसलिए आप सब उनके विचारों से उनके सबनपन से भली भाती परिचित है मेरा अनुभव है और आपने भी मैसूस किया होगा कि हम जैसे जैसे दिन्दयाल जी के बारे में सोचते हैं बोलते हैं सुनते हैं उनके विचारों को पढ़ने का प्रयास करते हैं हमें उनकी बातों में उनके विचारों में हर बार एक नई ताजगी एक नया दृष्ट को एक नविंता का अनुभव होता है उनके विचार आज भी उतने ही प्रासंगिक है जितने तब थे और आने वाले समय में भी उतने ही आवश्यक रहेंगे जितने आज है एकात्म मानव दर्षन का उनका विचार मानव मात्र के लिए था इसलिए जहां भी मानवता की सेवा का प्रश्ण होगा मानवता के कल्यान की बात होगी दिन दर्वायल जी का एकात्म मानव दर्षन प्रासंगिक रहेगा ही रहेगा एकात्म मानव दर्षन में विशेश रुप्षे इन तीन शब्दों में व्यष्टी से समस्त्री की यात्रा व्यक्त होती है स्वार्थ से परमार्थ की यात्रा का मार्क स्पष्ट होता है और मैं नहीं तूही का संकल्प भी सिद्ध होता है साथ यारा हमारे यहां कहा गया है स्वदे से पुझते राजा स्वदे से पुझते राजा विद्वान सर्वत्र पुझते अर्थात सत्ता की ताकत से आपको सिमित सम्मान ही मिल सकता है जहां सत्ता की ताकत प्रभावी होगी वहीं सम्मान मिलेगा लेकिन विद्वान का सम्मान हर जगर होता है दिन्द्याल जी इस विचार के साक्षा जीता जाकता उदारन है उनका एक एक विचार उनके एक एक शब्द उन्हें पुरी दुनिया में एक विलक्षण गत्तित्व बना देते हैं सामाईगी जीवन में एक नेता को कैसा होना चाहिए भारत के लोक्तंत्र और मुल्यों को कैसे जीना चाहिए दिन्द्याल जी इसके भी बहुत बड़ा उदारन है एक और वो भारतिय राजनीती में एक नए विचार को लेकर आगे बढ़ रहे थे वहीं दूसरी और वो हर एक पार्टी हर एक विचार धारा के नेताओं के साथ भी उतने ही सहज रहते थे हर किसी से उनके आत्मिय समंद थे उन्होंने अपनी पॉलिटिकल डायरी लिखी थी जिसमें नहरुजी की सरकार की सुरक्षा के समंद में खाद्य नीतियों के समंद में कृशी नीति के समंद में खुल करके तथ्य परक आलोचना की थी बहुत ही क्रिडिसाइज किया था लेकिन जब उन्होंने अपनी इस डायरी को प्रकासित किया पुस्तक के रूप में तो इसका प्राकत्थन उन्होंने कॉंग्रेस नेता और यूपी के मुख्यमंत्री रहे स्रिमान संपुणा नंजी से ही लिखवाया संपुणा नंजी ने अपनी टिपनी में एक बहुत ही प्रभावी लाइन लिखी है उन्होंने लिखा है ये पुस्तक फ्यूचर रीडर्स के लिए एक साइकोलोजिकल ग्लो है आज दुनिया देख रही है कि इस महापुरुस के विचारों का ये ग्लो कैसे पूरे भारत में अपनी चमक बिखेर रहा है साथियों हमारे सास्त्रों में कहा गया है स्वदेशो भुवनम्त्रयम स्वदेशो भुवनम्त्रयम अर्थात अपना देश ही हमारे लिए सब कुछ है तीनों लोकों के बरावर है जब हमारा देश समर्थ होगा तभी तो हम दुनिया की सेवा कर पाएंगे एकात्म मानव दर्सन को सार्थक कर पाएंगे दिन्दय लुपायतियाई जी भी यही कहते थे उन्होंने एक स्थान पर लिखा था एक सबल राष्ट ही विश्व को योगदान दे सकता है यही संकल्प आज आत्म निर्भर भारत की मूल अवधारणा है इसी आदर्श को लेकर ही देश आत्म निर्भरता के राष्टे पर आगे बढ़ रहा है करोना काल में देश ने अंत्योदे की भावना को सामने रखा और अंतिम पाइदान पर खड़े हर गरीब की चिंता की आत्म निर्भरता की सकती से देश ने एकात्म मानव दर्शन को भी सिद्ध किया पूरी दुनिया को दाज दुनिया को वैक्सिन भी पहुँचा रहा है साथियों देश की एकता अख़ा के लिए भी आत्म निर्भरता की जरुरत पर दिन द्याल जी ने विशे जोर दिया था 1965 में भारत पाग उद्ध के दौरान भारत को विदेशों से हत्यार के लिए निर्भर रहना पड़ता था और दिन द्याल जी ने कहा था कि हमें सिर्फ अनाज में ही नहीं बलकि हत्यार और विचार के खेत्र में भी भारत को आत्म निर भर बनाना होगा उनके इस वीजन को पुरा कर दे के लिए भारत आगे बढ़ रहा है आज भारत में डिफेंस कोरिडोर बन रहे हैं स्वदेशी हत्यार बन रहे हैं और तेजस जैसे फाइटर जेज भी हवा में उडान भर रहे हैं हत्यार के खेत्र में आत्म निर भरता से अगर भारत की ताकत और भारत की अर्थेववस्ता मजबूत हो रही है तो विचार की आत्म निर भरता से भारत आज दुनिया के कई खेत्रों में नित्रुत्व दे रहा है आज भारत की विदेश निती दबाव और प्रभाव से मुक्त होकर राष्ट्र प्रथम के नियम से चल रही है नेशन फर्स्ट प्रकृती के साथ सामंज सका दर्शन दिन्द्याज जी ने हमें दिया था भारत आज इंटरनेशनल सोरार अलाइंस का नेत्रुत्व करके दुनिया को वही रहा दिखा रहा है साथियों दिन्द्याज उपाई जी ने दुनिया की किसी भी सोच के प्रभाव में अपने विचारों को नहीं गड़ा था इसलिए उनके विचारों में एक मौलिक्ता थी भारत की भावना भारत का मानस भारत के मुल्य वेज से विवेकानन तक की भारत की चिंतन यात्रा ये सारी बाते दिन्द्याज जी के चिंतन में जलकती थी इसलिए वो एक ऐसी अर्थेववस्ता की बात करते थे जिसमें पूरा भारत शामिल हो जिसमें पूरे भारत की विविदता जलके लोकल एकानामी पर वीजन इस बात का प्रमान है कि उस दोर में भी उनकी सोच कितनी प्रैक्टिकल और व्यापक थी आज वोकल फर लोकल के मंत्र से देश इसी विजन को साकार कर रहा है आज आत्म निर्भर भारत अभियान देश के गाउं गरीब किसान मजदूर और मद्यमबर के भविश्य का निर्मान का एक माध्यम बन रहा है आखिरी पायदान पर खड़े व्यक्ति का भी जीवन स्तर कैसे सुद्रे इज ओफ लिविंग कैसे बड़े इसके प्रयास आज सिद्ध होते दिख रहे हैं उजवला योजना जनदन खाते किसान सम्मान नीधी हर घर में सोचाले हर गरीब को मकान आज देश एक एक कदम आगे बढ़ते हुए इसको सिद्ध करता हुआ गवरों के साथ विकास की राह पर चल पड़ा है इंफस्ट्रक्टर की दिशा में हो रहां बड़ा बड़लाव भी सामान्य मानवी के जीवन को सरल बड़ाएगा देश को एक नई भव्य और आधूरिक पहचान देगा साथियों आज जब देश में इतने सकानात्मक बड़लाव हो रहे हैं पूरी दुनिया में भारत का कद बढ़ रहा है तो कौन भारतिय होगा कौन इस मा का लाल होगा जिसको गवरों न होता हो उसका सीना चोड़ा न होता हो उसका माथा उंचा न होता हो आज विश्व फर में फैला हुआ भारतिय समुदाए जिस गर्व के साथ जी रहा है उसका कारण भारत में हो रही गतिविदी है हमें गर्व होता है कि हम अपने महापुरुशों के सपनों को पूरा कर रहे हैं हमें गर्व है कि हमारी विचारधारा देश भक्ति को ही अपना सब कुछ मानती है हमारी विचारधारा देश भक्ति से शुरू होती है हमारी विचारधारा देश भक्ति से प्रेरित होती है हमारी विचारधारा देश हीत के लिए होती है हम उसी विचारधारा में पले हैं जो विचारधारा राष्ट प्रधम नेशन फर्स की बात करती है यह हमारी विचारदारा है कि हमें राजनीती का पात राष्ट नीती की भाशा में पढ़ाया जाता है हमारी राजनीती में भी राष्ट नीती सर्वो परी है हमें राजनीती और राष्ट नीती में से एक स्विकार करना होगा तो हमें संस्कार मिले हैं राष्ट नीती को स्विकार करना राजनीती को नमबर दो पर रखे हैं हमें गर्व है कि हमारी विचारधारा सबका साथ सबका विकास सबका विश्वास की बात करती है उस मंत्र को जीती हैं आप देखिए हमारी पार्टी ने अपनी सरकारों में ऐसी कितनी ही उपलब्दियां हासिल की हैं जिन पर आपको गर्व होगा आने वाली पीडियों को गर्व होगा जो निर्णें देश में बहुत कठीन माने जाते थे राजनीती ग्रुप से मुष्ठिन माने जाते थे हमने वो निर्णें लिये और सब को साथ लेकर लिये उधान के तौर पर देश में नए जनजाती कारियम मंत्राले का गठन जनजाती समुदाय को हमारे आने के बाद थोड़ा था पहले भी था लेकिन उस मंत्राले का अलग मंत्राले का घठन भाजपा की ही सरकार में हुआ है यह भाजपा का सरकार की ही देन है कि पिछड़ा आयोग भी उसको समयधानिक दरबाजा उसको दरज्जा मिल सका समयधानिक स्टेटरस हमारे आने मिल चका और यह भाजपा की ही सरकार है जिसने सामान्य वर्ग के गरीब लोकों को भी आरक्षन देने का काम किया और आप देखिए देश में जब भी ऐसे कोई काम हुए है तनाव पैदा हुआ है संगर शुभा है समाज बढ़ गया है उसी काम को हमने मेल जोल प्यार के बातावरन में किया है क्योंकि राष्ट्र नीती सर्वो परी है राज नीती एक व्यवस्ता है राज्यों का विभाजन देख लीजिए राज्यों का विभाजन ते सा काम राज नीती में कितने रिस्क का काम समझा जाता था इसके उधान भी है अगर कोई नया राज बना तो देश में कैसे हालत बन जाते थे लेकिन जब भाजपा की सरकार ने तीन नय राज बनाए तो हर कोई हमारे तौर तरीकों में दिन द्याल जी के समस्कारों का प्रभाव स्पष्ट देश सरकार उत्तर प्रदेश से उत्तरा खंड का अंधिर्बान हुआ जार खंड बिहार से बनाया गया और 36 गड को मद्य प्रदेश से अलग आकार दिया गया लेकिन उस समय हर राज्य में उत्सव का माहूर था न कोई शिकायत थी न कोई गीला सिक्वात आनंद ही आना था दोनों तरफ आनंद था हमारी सरकार ने लद्दाक करगील को अलग केंद्र साथित राज्य का दर्जा दिया है और महाजी भी उत्सव का ही वाता बने है इसी तरह जम्मू किश्मीर और महा के लोगों के आनंद है अगर उनकी नई रचना की तो भी आनंद है और सम्मिलित किया तो भी आनंद है क्योंकि हमारी प्रेर्णा राष्ट्र नीती है राजनीतिक स्वार्थ के लिए हम निर्णे नहीं करते हैं और इसका असर चंद सामान्य के मन पर होता है साथियों हम राजनीती में सर्वसम्मति को महमत महत्र देते हैं हम सहमति के प्रयास को करते करते सर्वसम्मति तक जाना चाहते हैं कि निंद्याल जी कभी भी राजनीतिक अस्पृस्ता में विश्वात नहीं रखने से और आपको याद होगा कि जब मैं 2014 में आया तो मुझे सदन में एक बार बोलने का मुखा मिला तब मैंने सदन में कहा था और बड़ी जिम्मेबारी के साथ कहा था और बड़े कन्विक्षन के साथ कहा था जो इस कन्विक्षन को हम लोग जीते हैं हमें समस्कार में मिले हैं और मैंने पार्लेमेंट पर कहा था कि बहुमत से सरकार चलती है बहुमत से सरकार तो चलती है लेकिन देश तो सहमती से चलता है सर्वसम्मति से चलता है और हम सर्व सरकार चलाने नहीं आए हैं हम तो देश को आगे ले जाने के लिए हमारे राजनितिक डल हो सकते हैं हमारे विचार अलग-अलग हो सकते हैं हम चुनाओं में पुरी सकती से एक दुसरे के खिलाब लड़ते हैं पर इसका मतलब यह नहीं कि हम अपने राजनितिक विरोधी का सम्मान लग करें आपने देखा होगा प्रणम मुखर जी साथ हमें भारत रत्न देने में गर्व हुआ है यह को हमारी पार्टी के नहीं थे हमारे अलोचत थे अभिया आसाम में तरून गोगाई जी नगालामि में एंसी जमीर जी जुछ सारे हमां राजनितिक विचारत थे वरा राजनितिक जर इनकी थे को लिए லागय देना भाई नहीं हमारी पार्टी का हिस्षा थे नहीं हमारी घडवंदन का हिस्षा थे लेकिन राज के प्रतिवन के योगदान का सम्मान करना हमारा करतव्य हमने पत्पसरी दिया राज नीतिक अस्पृस्यता का विचार हमारा संस्कार नहीं है आज देश भी इस विचार को अस्प्रिस्यता के विचार को अब देश अस्विकार कर चुका है हाँ ये बात जरूर है कि हमारी पार्टी में बहुंसवात को नहीं कारकरता को महत्म दिया जाता है इसलिए आज देश हमसे जुड रहा है और हमारे कारकरता भी हर देश वाथी को अपना परिवार मानते है कही कोई आपदा आती है तो हमारे करोडों कारकरता अपना सब कुछ छोड़कर वहाँ पहुंच जाता है कोरोणा जैसा इतना बड़ा संकट आया दुनिया में हर कोई अपने जीमन के लिए डरा हुआ था लेकिन हमारे करोडों कारकरताओं ने अपना दाईत्व समझ कर दिन रात एक कर दिया राश्ट्रिय अद्यक जी ने पार्टी गारकरताओं से आवान किया था कि सरकां के साथ साथ वो भी अपने जिम्यदारी निभाएं हर कारकरता ने सेवा के संकल्व को राश्ट्रस्वयपी मिशन बना दिया था और मैं पार्टी का आभारी हूँ राश्य अद्धिक जी का आभारी हूँ कि मुझे वीडियो कांफरंस के माद्यम से देश भर के कार्यकरताओं के साथ इस कोरोना कालखंड में उन्होंने जो सेवा कारी किये उसका वृत्त सुन्य का अउसर मिला था हमारे कारकरताओं ने कैसे कैसे संकटों को रिस्क को उठाया था और कितने जी जान से उन्होंने गरीबों की सेवा की थी किसी गरीब के घर में चूला न जलें कोई गरीब रात को भुखा न सोयें इसके लिए भारतिय जरता पार्टी कारका गाउं गाउं में कारकरता दिन रात लगा रहा था मैं देख रहा था कि जब हमारे स्रमिक बंदू अफ्वाओं के चलते भय के चलते और कुछ लोगों की राजनीतिक इरादों के चलते जब शहरों को छोड़ करके रोजी-्रोटी छोड़ करके गाउं की और चल पड़े थे तब भारतिय जनता पार्टी के कारकरता राह पर चिंता करते हैं उनकी दबाई की चिंता करते हैं उनकी पानी की कि यह साना वृत्य में सुन रहा था कि मेरे मन को छू रहा था और कारकरताओं के इस परिश्चन से मुझे भी काम करने की प्रेहना मिलती थी इस अभियान में किसी ने वोड़ बेंग की चिंता नहीं की यह नहीं सोचा कि किसका वोड़ हमें मिलता किसका नहीं मिलता साथ यों हमारी पार्ट की हमारी सरकार आज महत्मा गांदी के उन सिध्धांतों पर चल रही है जो हमें प्रेम और करुणा के पार्ट पढ़ाते हैं हमने बापु की एक सो पटास भी जन्म जन्ती भी बढ़ाई और उनके आदर्शों को अपने राजनिती में अपने जीवन में भी उतारा हमारी सरकार नहाए हमारे महापुरुषों को भी राजनिती समिरकान के चस्पे से कभी नहीं देखा जिन स्वाधिन्ता सेनानियों के उपक्ष्या होती रही उन्हें हमने सम्मान दिया ये हमारी ही सरकार है जिसने नेता जी को वो सम्मान दिया जिसके वो हकदार थे उनसे जुड़ी हुई फाइस को खोला लाल किले पर जन्डा भराने का काम नेता जी किस मुति में करना शायद किसी और सासन में कोई सोच नहीं सकता था अन्यमान निकोबार में नेता जी को याद करकर के उस दीप्षमों में एक का नाम नेता जी के नाम से कर देना शायद किसी और सरकार में कोई सोच नहीं सकता सरदार प्रटेल की दुनिया की सबसे बड़ी प्रतिवा बनाकर हमने उन्हें सद्धा पुरवक नमन किया कि देश की एक्ता के मंत्र को आने वाली पीणियों को प्रेणा के रूप में उस जगा से चेतना मिलती रहें उस रूप में उस परिशर को खड़ा किया गया है कि और मैं तो मेरे सभी सांसə्दों को चाहूंगा कि कभी में कभी अपने कायरकार्ताओं की टॉली बनार करकर वा और डूसरा में सभी सांसदों से आगर करूँगा जब भी मोका मिले अपने कारकर्ता और पने साथियों के साथ पाशी जागर कि कासी के निकत में ही जहां पंदीत डिनदयाल जी ने अपना अंतीम सहाथ जहां एक समारक उत्तपदेश सरकार ने बनाया है में देखने जैसा और वहाँ एक बार हो आईए हमारे लिए सारे तिर्सक्षेत्र हैं और हम लोगों ने कभी ने कभी मोका लेकर वहाँ जाना चाहिए आप देखिए कि जिस जगाब हम बैठें बाबा साब आमबेड कर के स्मुति में बना हुआ भवन क्या कोई और सरकार बनाती क्या यह हमारे संसकार हैं जो हमें इस काम करने के लिए प्रेवित का बाबा साब आमेड को भी भारत रत्न तब बिला जब बीजेपी के समर्धन से सरकार बनी थी इन कारियों का भाजपा को हम सभी को बहुत गर्ब है साथियों आगले महिनों में पांच राजय में चुनाव भी आने वाला है हम सभी कायरकरताओं को राश्टी अद्यजी के नेत्रुत्व में अपनी सकारत्पक सोच और परिश्रम के आधार पर जनता के बीश में जाना ह जनता इंचे सालों में हमारी नीत्यों को भी देख चुकी हैं और सबसे बड़ी ताकत हमारी जो हैं देश ने हमारी नीत को भी देखा है परखा है और पुरस्कार भी दिया है हमें उसी विश्वास को लेकर के आगे बढ़ना है राश्री अद्यक जी के नेत्रुतों में हम जरूर सभलता पाएंगे सात्यों हमने देखा है कि पिछले कुछ सालों में टेक्नोलोजी का यूज करके हम बहुत बड़े स्केल पर लोगों के जीवन में परिवर्तन लाने म सपल हुए है कि गरीब है कम पड़ा लिखा व्यक्ति टेक्नोलोजी को यूज नहीं कर पाएगा ऐसे सारे मिठक को तोड़कर आदेश रेकॉर्ड स्थर पर डिजिटल लेंदेन कर रहा है आज देश में हर महिने चार लाग करोर रुपे से भी जादा का लेंदेन यूपी आई के माध्यम से हो रहा है मोबाइल फोन से वो खरीद विक्री कर रहा है पैसे लेना देना कर रहा है डिजिटल लेंदेन करना अब लोगों के विहवार का हिस्सा बनता जा रहा है टेक्नलोजी के बहतर इस्तेमाल की वज़े से अब गरीब से गरीब व्यक्ति अपना हक बीना के थी ब्रस्टाचार के पा रहा है पहले कितनी ही योजनाओं का पैसा गरीब तक पहुंची नहीं पाता था आज उसके हग का वही पैसा सीधे उसके बैंक खाते में ट्रांस्पर किया जा रहा है कितनी ही योजनाओं ऐसी थी जिसमें लाभार्थियों के सही पहचान नहीं वह पात्र होते थे वो इसका फायदा उठा लेते थे लेकिन अब टेक्नोलोजी की वज़र से वो सारी पुरानी अवस्थाएं बदल गई है करोणों से नाम जो सिर्फ कागजों में थे जो किसी गरीब का हक उस तक पहुंचने नहीं देते थे उन नामों को हटाया जा चुका है आज एक लाग असी हजार करोड रुपे से अधिक गलत हाथों में जाने से पैसा बच रहा है टेक्नोलोजी का बहतर इस्तमाल आपको अपने छेत्र के लोगों के संकने करने में बहुत मदद कर सकता है इसके लिए एक अहम माध्यम नमो एप भी है नमो एप पर जो टूल्स है वो आपको जनता जनारदन से समवाद में साहता कर सकते हैं मैं चाहता हूं मेरे सभी सांसदों के लिए यह हत्यार बहुत काम आए अब थोड़ा समय दीजिए उसके साथ आप देखिए उसमें इतनी चीजे हैं जो आपके शेत्र के लोगों से संपर्क बनाने के लिए वह एक बहुत बड़ा साधन बहुत बड़ा हत्यार बहुत बड़ा माध्यम आपके टेलीफॉन में उपलब आपके मोबाइल फॉन में उपलबता है आप उसका फायदा उठाएजे एगा और उसकी अच्छी एक बड़ी ताकत यह है कि यह टूबे कॉमिलिकेशन का भी बहुत आफिसके सकते हैं आप लोगों तक अपनी बात पहुँचा सकते हैं और लोग भी उतनी आसानी सांची के 75 वर्ष का उसर कि हमारे एकदम सामने ख़डा है if आत्म निरभर भारव को लेकर क्यांत पुरे देश में एक चेतना ज्गिए मैं आप से आगर करूंगा पार्टी की हर इकाई देश में भी राज्यों में भी जिले में भी और पॉलिंग बुद तक हर इकाई आज हादी के 75 साल निमित कम से कम 75 ऐसे कोई नुकोई काम हम करेंगे कर सकते हैं क्या कि कम से कम 75 काम के साथ हम जुडेंगे बले एक साल लगे डेर साल लगे लेकि हम करेंगे हम उन 75 कामों को अडेंटीफाय करें आज हादी के 75 साल के निमित इस काम को अवस्य करें और उसका हिसाब किताब रखें कि देश के सामान ने मानुवी से जुड़ने का हम प्रयास करें आजहादी के 75 साल सिर्फ रंगा राग कारेकम्स के समात्त नहीं होना चाहिए जन्मन के साथ जुड़ने का एक बहुत बड़ा अवसर होना चाहिए नई पीडी को राष्ट के लिए प्रेणा देने की एक ताकत के रुप्य परिवर्थित होना चाहिए और इसलिए भारती जनता पार्टी के हरकार करता जिसके लिए राष्ट निती ही प्रेणा है इसके लिए आजहादी का 55 वर्ष ये भी अपने आप में एक बहुत बड़ी प्रेणा है कि साथ्यों कि वोकल फॉर लोकल कि आत्मंदिर कि न está है मैं सभी मेरे MP साथियों से आग्र करता हूं मेरे साउनसेद साथियों से आग्र करता हूं कि मैं भारती जनताप पाड़े के कारकतस्से आगर करते हूं कि जो रहा ऩामें दिंदैर लूर्जिन सिखाई थी उस रहा पर चलने के लिए हम कहीं से कुछ तो सोचें एक काम आप कर सकते हैं किया कठीन है लेकिन करना है मैं कहूंगा तो आपको लगेगा यह तो बहुत सरल है लेकिन फिर भी मैं कहता हूं बहुत कठी परिवार कि आपके अपने सदस्च सब बैट करते उसमें भी आपके नौजवान बेटे बेटी भाई बहन जो भी हो उनके साथ बैठ करके एक काम कीजिए एक अच्छी सी डाइरी ले करके लिखी है कि सुबह उठ्षने से रात को सोने तक जिन जिन चीजों का उपयोग करते हैं उसमें से कितनी हिंदुस्तान की हैं और कितनी बाहर की हैं जरा सुची बनाईए मैं बेलकुल कहता हूँ आप खुद जब सुची बनाएगा आप चौंक जाएंगे आप दर जाएंगे हमें पता यह नहीं है बिना कारण जो चीज हमारे देश्वे उपलब्द है जो चीज हमारे देश के लोग बनाते हैं मेहनत का स्लोग बनाते हैं बीबी चीजे जाने अंजाने में हमारे जीवन में गुश गई है हो अगर देश की मिट्टी की सुगंद जिसमेंना हो देश के मजदूर का पसीना जिसमेन रहो आइसी चीजों से मुक्ति पानी चाहिए के नहीं पानी चाहिए ए यह जिम्मा हमें लेना चाहिए और नहीं मैं यह नहीं कह रहा हूं कि आपके पास कोई गड़ी है को चश्मा है तो फैक्ट हो मैं यह बात का विचान काम पक्षा नहीं हूँ लेकिन सोचिए तो बिना कानर चीजे गुज गई है असी परसंट चीजे वो होगी जब लिखो गए अच्छा मैं ये भी चीज भार की उप्यों कर रहा हूं अरे रे कैसी गल्दी कर दिये आपका भी मन उठ जाएगा जी आप देखिए देश को कित और जब हम अपने से शुर पाएंगे और इसमें गर्वन उपों कीजिए दोस्तों और मैंने देखा एक जब मैं लोकल फॉर वोकल फॉर लोकल की बात कर रहा हूं तो ज्यादा तरह लो क्या करते हैं देखिए दिये हम लोकल है नहीं भाई दिवाली के दिये से बात पूरी नहीं हो जाती है वो तो हमारे मन के अंधेरे को दूर करने के लिए एक छोटी सी शुरुवात है हमें जरा व्यापक रुप से होना चाहिए साथियों दिन्दायल जी ने हमें जो समस्कार दिये कि यह समायत के प्रति हमारी जो संवेदना होती है कुछ संवेदना का सामर्थ कितना होता है अब देखिए सरकारे इतनी आई है कुछ काम हम ऐसे कर रहे हैं जिसमें आपको वह बात दजर आएगी जैसे मैंने अभी कई चीज़े बताई कि सवुचाले का सोचने का विचार इक आत्म मानोधर्शंद नेuffरे साहत का मंत्र से ता है आपने देखा हमएं किए अमारे देश में भाशाएं तो अलग-अलग है कि मालग अपने-अपने अपने है दुनिया में जीते भी है यह हमारी विवित अपनी पाकत भी है कि लेकिन क्या कारण है कि हमारे देश में यह जो हमारे मुकवधिर भाई बहन होते हैं हमारे दिव्यांग होते हैं कि उनके लिए भी आजहद की इतने सालों के बाद भी हम common साइन लेंगुज नहीं बना पाये थे सा अमील नाडु एक बदीड चिस लेंग Euch को जानता था कि दिली का बच्चा वो नहीं जानता था जो बंगाल का जानता था वो गुजराथ नहीं जानता क्यों अपने तरीके से साइनी डबलब की इस सरकार की संवेदन सिल्टा देखिए कि हमने मेहनत करके अब पूरे देश में एक ही प्रकार के साइनी से वो समझ पाता है यह सिख्षा शुरू कि इसमें देश की एकता का भी मुता है सरलता का भी मुता है यूं तो लगने वाली चीज बहुत है लेकिन देश में छोटे छोटे लोगों की चिंता करने से ही देश बड़ा बनता है कोई चीज छोटी नहीं होती है कोई काम छोटा नहीं होता है कोई व्यक्ति छोटा नहीं होता है किसी आवश्यक्ता हमें छोटी लगती हो तेकिन उसकी जिन्गी में वह बहुत बड़ी ही होती है यह जो है ने एकात्म मानव दर्शन का एक रूप है और इसलिए हम लोगों का काम है कि हम किसे करें पंडित दिंद्याल जी के जीवन को देखे कि सादगी परिश्टम कि यह बाते हमें बहुत उभर करके सामने आती है कि मुझे पंडित दिंद्याल जी को देखने का सोभागे नहीं मिला है उनके दर्शन करने का मुझे वह नहीं मिला लेकिन जीतना सुना है जीतना पड़ा है कि कहते हैं कि जब वो भारत में यात्रा करते थे संगढ़न के लिए काम करते थे पार्टी के पास आरक्षण के पैसे नहीं होते थे ट्रेन में तो ट्रेन में जहां टॉइलेट होता है उसके बगल में अपना बिस्तर रख करके बैठे रहते थे चोबिश जोबिश घंटे यात्रा करकर के किसी कार करता गया पहुंते थे यह परीश्ण करकर के इस पार्टी बनी है अनेक लोगों ने उस प्रका का जीवन जिया है हम लोग तो भाग्य साली है कि आज हमें हमारे नसीब में सबाया है लेकिन तीन तीन चार चार पिडियों के घंड एक निश्र पुर्शार्त का पर नाम है कि आज वटबृक्ष बना है और यह साधना कम नहीं है आप भी अपने इलाकों में देखोगे ऐसे कई परिवार मिलेंगे जो तिन तिन चार चार पिडि लगी है और उन्होंने कभी कुछ पाया नहीं लिया भी नहीं मांगा भी नहीं है उनके सम्मान की चिंदा हम लोगों का धाई तो है हमें परिवार है हमारे सौंस्कार हैं मैं इस कॉरोना काल में क्योंकि मैं पहले संगर्ण के काम करता था तो मैं देश भर में सबीड़ात मुख्यमंद्री बन गाया तो थोड़ा मेरा संपर्क कम भी हो गया लो कि सुबह हर दिन कि पचीस पचांस लोगों से फोन पर बात करने का एक कारकम बनाये बने हैं और जो भी बड़ी आयू के है सतर पचातर के आयू के आसपास के पुराने लोग सब को फोन करके उनके आशिरवाद मांगता था अब कल्प ना कर सकते हैं अपने से एक्षेतर भी कई लोग होंगे जिनको पाद मेरा फोन गया होगा है वे इतने आशिरवाद देते थे कोई शिकायत नहीं करते थे फोन आया तो फिर ज्यादा तरदे के था रहे मुद्य जी तरह काम है आपके पास आप कहें को मेरी इतनी चिंदा करते हो अरे हम कर लेंगे कि यह परिवार भाव यह अपने आप में बहुत बढ़ी ताकत होता है जी हमने इसे कभी नहीं बोलना चाहिए आप देखिए दिन जी के पास क्या था कुछ नहीं था जी व्यानिकेत थे व्याकेंजन थे न घर था न धन था लेकिन हमारे दीलों में आज भी है साथियों ऐसी प्रेरक व्यक्तित्व ऐसे प्रेरक विचार ऐसी परंपरा की विरासत हमारे पास जब हो तब हमें राष्ट्र सेवा के हमारे संकल्पों से कोई विचलित नहीं कर सकता है कोई हमें विमुख नहीं कर सकता है साथियों एक राष्ट जब किसी लक्ष को लेकर के आगे बढ़ता है तो उस लक्ष के प्राप्ति की जो प्रक्तिया है उसमें व्यक्ति निर्मान का कार्या होता है उस लक्ष के प्रति उत्साहित, समर्पित, संकल्पित, लोग देश के लिए तो मुल्यवान होते ही हैं, वो किसी पी संगटन के लिए भी उतने ही मुल्यवान होते हैं, इसलिए एक संगटन के रूपे हमारे सामने अवसर हैं, कि इस प्रक्रिया में हमें ऐसे कई नए लोग युवा साथ ही मिलेंगे जिनके स्वभाओं में देश के लिए कुछ करना देश वास्यों के प्रति प्रेम यह सब सहच रूप से होगा अलग-अलग शेत्रों से ऐसे लोगों को भाजपा से जोड़ना यह भी हमारी प्राथमित्ता होनी चाहिए हमें अमारा परिवार का मिस् किमाय होनी चाहिए हमारे संगर्षन के के क्यों टिए क्वानिटी टेटिव विस्षार को भी यह अउसर है में और इसलिए मैं चाहूंगा श्यामै इसमें कहीं कमी देंगे एक और बात भी मैं कहना चाहूंगा हमें अपने विचारों को व्यापक बनाने का प्रयाद भी जोड़ देते थे आप सभी अध्यन के लिए जरूर समय निकाले आप संसत के संसाधनों का प्रयोक करें और और वी जैसी रूची हो वैसे विश्यों से भी जुड़े दिन्याल जी को पढ़ने समझने के लिए भी आप समय निकाले इसी तरह आप बाबा साब आमबेड करको ड कि आप एक अलग साथ छोड़ पाएंगे मुझे विश्वास है कि हम सब दिन्याल जी की इन आदर्शों को लेकर के आगे बढ़ेंगे दिन्याल जी गंतियों दे का जो सपना था वो 21 विस्थजी में एक नए भारत के निर्मार के साथ पूरा होगा मेरे साथियों देश की हमसे बहुत अपेक्षाएं हैं उन अपेक्षाओं को पूरा करने के लिए हमें अपनी तरफ नहीं देखना है आकरी छोड़ पर जो इंसान बैठा है जो परिवार बैठा है उसकी तरफ देखना है अगर हम उसको मन में रख करके काम करेंगे न कभी ठकान आएगी ना विराम का मन करेगा ना कोई मोह में उस दिशा में खींच करके ले जाएगा हम विरक्ष्ट भाव से तन मन धन से उसकी सेवा का आनंद ले पाएंगे इसी एक भाव के साथ जब हम आगे बढ़ना चाहते हैं तो आखिर में एक पंक्ति दोहरा करके पंडित दिन्दयाल उपाद्याजी को आदरपुर्ख सद्रांजी लेते हुए आप सबको अनेक अनेक शुब कामनाव देते हुए मैं यही कहना चाहूँगा राष्ट भक्ति ले रुदय में हो खड़ा यदि देश थारा संकटों पर मात कर यह राष्ट भीजेई हो हमारा यह राष्ट भीजेई हो हमारा बहुत बहुत धन्यवाद गांजज भीजेई राष्ट लेंगे गलाष्ट भीजेई हो हमारा यह राष्ट भाष्ट अनेक अनेक अजिए बहुत भीजेई ज़ेगिए टुब कर नियो खवा जीजेए पर वीजेए कि लेका वा भाव रता हुआ गँमत भीजेए कि अधरने प्रधानमंत्री जी आपके विचार पूर्ण और प्रेणादाईर संभोधन ने आज हम सबी सांसदों को आपके इस वाक्ये को हमेशा इस्वरन रखने के लिए मजबूर किया है जो आपने कहा है कि हमारी राजनेती देजभक्ती से शुरू होती है देजभक्ती से प्रेवित होती है और देशित के उद्देश से के लिए समर्फित होती है अपने इस कारिकरम के समापन में मैं लोकसभा के मुख्ये सचे तक श्री राकेश सिंगी को काऊंगा कि वह आकर के यह धन्यवाद भाशन देवे राकेश सिंगी पंड़े दीन द्यार उपाद्या जी की 53 पुन्यतिति के अवसर पर मंच पर विराजवान है वैश्विक नेता हमारे अश्रस्वी प्रधान मंत्री हमारे प्रेणा परुश श्रद्धे प्रधान मंत्री माने मोधी जी मंच पर विराजवान है विश्व की सबसे बड़ी पाइटी भारती जन्ता पाइटी के राष्ट्री अध्यक्ष सम्मानी जगत प्रकाश नड़्डा जी पंडित दीन्द्याल उपाध्याई जी ने राष्ट के जिस चिती और उसके उधीमान होने पर राष्ट के विराट की संकल्पना की थी हमें गर्व है कि हमारे यश्ष्वी प्रधान मंत्री ने उसे आत्मसाथ करते हुए राष्ट के चिती को जागरत किया और उसी का प्रणाम है कि विश्व के पटल पर आज भारत के विराट स्वरूप के दर्शन हो रहे हैं भारत का डंका बजरा है हम सभी यश्ष्वी प्रधान मंत्री जी का आभार प्रगट इसलिए भी करना चाहेंगे कि पंडित दीन द्यालुपाध्याजी के विचार प्रवहा को जिस सरल्ता के साथ में उनने आशिर्वात स्वरूप आज हमें सौपा है हम सब के सामने रखा है वो जीवन भर हम सब के लिए स्मणनी रहेगा मैं इस मंच से उनके प्रतिया भार प्रगट करता हूँ उनका अभी नंदर करता हूँ मैं अभी नंदर करता हूँ भारती जन्ता पाइटी के राष्ट्री अध्यक्ष जो पंडित दीन द्यालुपाध्याजी के दिखाई हुए मार्ग पर भारती जन्ता पाइटी के एक-एक कारकरता को लेकर आगे बढ़ रहे हैं अंतियोदे के उस लक्ष की तरफ जहां हम सभी को जाना है उन्होंने आज अपनी प्रस्तावना में भी हमें मार्ग दर्शन देते हुए उस तरफ आगे बढ़ने के लिए कहा है उनका भी मैं अभी नंदन करता हूँ उनके प्रतिभी आभार प्रगट करता हूँ यहां उपस्त भारती जनता पाइटी के हमारे सभी सम्मानिये केंदरी पतादिकारी गण और भारती जनता पाइटी के सभी मानिये सांसत गुणों का भी मैं अभी नंदन करता हूँ आभार प्रगट करता हूँ इस भवन को देने के लिए उस संस्था का और आज के इस कारक में हैं मीडिया के मित्रों का भी मैं आभार प्रिगट करता हूं बहुत बहुत धन्यवाद भारत माता कीजिए